हेलो बच्चों, welcome to doubtnut. स्वागत है आप सबका doubtnut की सोशल साइंस की क्लासेस में। मैं हूं अनुष्या, आपकी सोशल साइंस टीचर। एंड कैसे हैं मेरे सारे क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स? I hope आप सब ठीक हो एंड I also hope कि आप लोग सुपर रेडी हो आज के इस सेशन के लिए। सो, आज की क्लास में हम लोग Nazism And The Rise Of Hitler इसी चैप्टर को कंटिन्यू करने वाले हैं। प्रीवियस uh, लेक्चर में हमारा बेसिक इंट्रोडक्शन हो गया था, हमने कुछ बेसिक चीजें समझ ली थी इस चैप्टर से रिलेटेड। आज के क्लास में इसी चैप्टर को हम लोग और आगे कंटिन्यू करने वाले हैं, ठीक है। सो आज की क्लास में किन टॉपिक्स को हम लोग क्लियर कर लेंगे? इफेक्ट्स ऑफ वॉर, ठीक है। तो इस टॉपिक में हम समझेंगे कि वॉर के वजह से जर्मनी में क्या क्या प्रॉब्लम्स चल रही थी, और साथ ही साथ हम लोग समझेंगे politcal radicalism, ठीक है, मतलब कैसे पॉलिटिकल सिचुएशंस जर्मनी में धीरे धीरे चेंज होने लगी। सो ये दोनों चीजें by the end of today's class will be super clear to you. जब तक ये क्लास, ये लेक्चर खत्म होगा, आप बच्चों को ये दो टॉपिक्स बहुत अच्छे से समझ आ जाएंगे। ओके, चलो सो आगे बढ़ने से पहले कुछ बेसिक इंट्रोडक्शंस कर लेते हैं। मैं हूं अनुष्या, आप बच्चों की सोशल साइंस टीचर, एंड आप लोग सोशल साइंस के सारे सब्जेक्ट्स मेरे साथ कवर करोगे। चलो तो आगे बढ़ते हैं। एंड क्योंकि हम लोग जर्मनी के बारे में काफी कुछ पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, हमें इतना तो पता होना चाहिए कि जर्मनी कहाँ है। सो ये यूरोप का मैप है एंड यहाँ ये रहा बीच में जर्मनी, ठीक है। कुछ और कंट्रीज मैं आप बच्चों को दिखा रही हूँ जो कि इस चैप्टर के लिए इंपॉर्टेंट है, आ, क्योंकि आप चैप्टर के बीच बीच में इन कंट्रीज का नाम सुनते रहोगे तो ऐसे सोचना नहीं कि पता नहीं ये कंट्री कहाँ है। मैं पहले ही दिखा रही हूँ मैप में कहाँ है। जर्मनी के जस्ट साइड में है फ्रांस, ओके। जर्मनी के दूसरे साइड में है पोलैंड, ओके, और यहाँ पे है रशिया, ठीक है। ऑस्ट्रिया को भी देख लो, ऑस्ट्रिया यहाँ पे है, ठीक है। तो ये कुछ कंट्रीज हैं, बाकी बीच बीच में जब भी और कोई नाम आएगा मैं आप बच्चों को फिर से मैप में दिखा दूंगी। ओके, चलो सो आगे बढ़ते हैं। पहला टॉपिक है हमारा द इफेक्ट्स ऑफ वॉर। तो वॉर जनरली एज स्टूडेंट्स जब हम लोग वॉर के बारे में पढ़ रहे होते हैं तो हमें वॉर बहुत ही हल्की सी चीज लगती है। हमारे लिए वॉर is like कि हाँ ये एक टॉपिक है, एक पेज है, जल्दी से इसे पढ़ के खत्म करते हैं। पर अगर आप वॉर के बारे में बहुत अच्छे से सोचो तो आप रियलाइज करोगे कि वॉर एक ऐसी चीज है जिसमें खूब सारा बहुत ज्यादा नुकसान होता है। सोचो कितने लोगों की डेथ होती होगी, है ना, कितने लोगों की लाइफ चली जाती है, उनके फैमिलीज के बारे में सोचो, सोचो कंट्री के ऊपर कितना बर्डन होता होगा वॉर के टाइम पे। So war should always be like a last case scenario. War हमेशा ऐसा होना चाहिए कि लास्ट ऑप्शन वॉर है, ठीक है। उससे पहले जो कुछ भी कर सकते हैं प्रॉब्लम को सॉल्व uh, करने की कोशिश करो, कुछ नहीं हो रहा, कोई और ऑप्शन नहीं है, तब जाके सोचना स्टार्ट कर सकते हैं वॉर के बारे में। तो यूरोप में भी जब वॉर स्टार्ट हुआ काफी सारी चीजें बदलने लगती हैं। जैसे कि पॉइंट वन, यूरोप जो है It was a continent of creditors. Europe एक ऐसा कॉन्टिनेंट था जो कि बहुत मौज में था, ठीक है। It was continent of creditors, काफी सारे पैसे थे इस कॉन्टिनेंट के सारे कंट्रीज के पास। पर जैसे जैसे वॉर का टाइम आता है, जैसे जैसे वॉर स्टार्ट होता है, यूरोप क्या हो जाता है, यूरोप में ऐसे पैसे की कमी पड़ जाती है, मनी का ऐसा क्रंच आ जाता है कि सारे कंट्रीज ऑलमोस्ट यूरोप में जो भी कंट्रीज वॉर में इन्वॉल्व थे वो लोन में डूब जाते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से वॉर टाइम में सब कुछ बदलने लगता है यूरोप में। और अगर हम जर्मनी के ऊपर पर्टिकुलरली फोकस करें तो जर्मनी में इस टाइम के अराउंड था वेमार रिपब्लिक। वेमार रिपब्लिक के बारे में हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में आ, समझ रखा है। अगर आप बच्चों को कुछ डाउट है कि वेमार रिपब्लिक पता नहीं क्या है तो प्रीवियस लेक्चर को देख लो, वहां पे हमने इन डिटेल समझ रखा है। तो वेमार रिपब्लिक जो है, वेमार रिपब्लिक वॉर के टाइम में फंस जाता है। वॉर के टाइम में जर्मनी को काफी कुछ फेस करना पड़ता है। हमने पढ़ा था कि इंटरनेशनली जर्मनी को ह्यूमिलिएट कर दिया जाता है। तो जो भी प्रॉब्लम्स चल रही थी उस टाइम पे जर्मनी में, जर्मनी के लोग उन सारी प्रॉब्लम्स के लिए वेमार रिपब्लिक को ब्लेम कर रहे थे। तो कुछ भी गलत होता था, कुछ भी बुरा होता था जर्मनी में, लोग कहते थे कि ये सारी गलती अपने वेमार रिपब्लिक की है। तो लोग धीरे धीरे वेमार रिपब्लिक से थोड़ा बहुत हेट्रेड करना स्टार्ट कर देते हैं, लोगों को अच्छा ही नहीं लगता था वेमार रिपब्लिक। ओके, सो ऐसे लोग जो उस टाइम पे वेमार रिपब्लिक में थे, ऐसे लोग जो उस टाइम पे वेमार रिपब्लिक को सपोर्ट करते थे, उन लोगों को नवंबर क्रिमिनल्स कहा जाने लगा, ठीक है, क्योंकि नवंबर के टाइम पर ही वॉर की ट्रीटी इफेक्ट में आती है एंड uh, लोग इनको कहना स्टार्ट करते हैं, वेमार रिपब्लिक को कहना स्टार्ट करते हैं कि तुम लोगों ने नवंबर में क्राइम करा है, ठीक है, जर्मनी को इंटरनेशनली ह्यूमिलिएट करा है, तो तुम लोग हमारे लिए नवंबर क्रिमिनल्स के बराबर हो। तो इस दौरान वेमार रिपब्लिक के लोगों को एंड उनके सपोर्टर्स को मॉकिंगली, मॉकिंगली मतलब मजाक में, आ, मजाक उड़ाने के लिए, उनको बुरा फील कराने के लिए उनको नवंबर क्रिमिनल्स कहा जाता था, ठीक है। चलो, और क्या हुआ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान, इस लाइन को देखना ध्यान से। Soldiers came to be placed above civilians. इसका मतलब है कि सोल्जर्स को सिविलियंस के ऊपर रखा जाता था। तो जो नॉर्मल लोग थे, जो नॉर्मल सिटीजन्स थे, उनसे कहा जाता था कि तुम लोग ठीक हो, नॉर्मल हो, पर तुमसे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट, तुमसे भी ज्यादा बढ़िया सोल्जर्स होते हैं। अब वैसे तो देखो इस सेंटेंस में इतना कुछ गलत है नहीं। अगर हम इंडिया की भी बात करें तो हाँ, मैं तो मानती हूँ हमारे सोल्जर्स हमसे ऊपर हैं, हमसे ज्यादा मेहनत करते हैं, आ, काफी ज्यादा स्ट्रगल करते हैं, तो सोल्जर्स हमसे ऊपर हैं। पर इस सेंटेंस का मतलब इस चैप्टर में थोड़ा सा अलग है। अब आपको ये समझना है कि यूरोप में वॉर का टाइम था, जर्मनी में वॉर का टाइम था, तो इस दौरान अगर वॉर का टाइम चल रहा होगा तो जर्मनी के लोग क्या चाहेंगे कि ज्यादा से ज्यादा सोल्जर्स आर्मी को ज्वाइन करें और हम जल्दी से वॉर जीत जाएं या फिर वॉर को संभाल पाएं। तो इस दौरान ये सेंटेंस बस इसीलिए बोला जाता था ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग आर्मी में जाएं, सोल्जर्स बने और वॉर को संभालें। ठीक है, तो इस दौरान सोल्जर्स को बहुत, सोल्जर्स के लाइफ को बहुत अच्छा कहा जाता था। Media glorified the trench life. ठीक है, मीडिया में कहा जाता था कि लाइफ हो तो सोल्जर जैसी, सोल्जर की लाइफ जैसी लाइफ होनी चाहिए। ठीक है, ऐसा कहा जाता था कि सबकी लाइफ ट्रेंच लाइफ जैसी होनी चाहिए। अब ये क्या होता है ट्रेंच लाइफ, है ना, सोल्जर तक तो समझ आ रहा था, ये ट्रेंच लाइफ का क्या मतलब होता है, आ, सो जल्दी से समझ लेते हैं इसे। तो उस टाइम पे ट्रेंच मतलब एक स्ट्रैटेजी होता था वॉर में पार्ट लेने का। ठीक है, तो ट्रेंच के थ्रू लड़ाई होती थी। ट्रेंच में क्या करते थे लोग, आ, मान लो ये बैटल ग्राउंड है, यहाँ पे इनका वॉर चल रहा है, तो सोल्जर्स क्या करते थे, जमीन को थोड़ा सा खोद लेते थे। ठीक है, खोदने के बाद ये लोग खुद नीचे चले जाते थे। ठीक है, एंड यहाँ पे थोड़ा बहुत मतलब आसपास थोड़ा सामान रखने के लिए जगह वगैरह बना लेते थे। ठीक है, सामने ये लोग क्या करते थे, वायर लगा देते थे। ठीक है, वायर लगा देते थे और यहाँ से ये लोग छुप के गन को यहाँ पे रख के सामने अपने दुश्मन की तरफ फायरिंग करते थे। तो ये एक तरीका है जिसमें हम लोग क्या करते थे, जमीन को खोद के छुप के सामने वाले ओपोनेंट के ऊपर अटैक करते हैं और सामने हमने वायर लगा रखा है ताकि मान लो कोई एनिमी आ जाए तो अचानक से वो यहाँ कूद के अटैक ना कर पाए, उसे पहले वायर को संभालना पड़ जाए। ठीक है, तो इसे ट्रेंच कहा जाता है, इसे ट्रेंच स्ट्रैटेजी कही जाती है। तो उस टाइम पे वर्ल्ड वॉर में लोग बहुत ज्यादा इस स्ट्रैटेजी से लड़ाई किया करते थे, तो लोग ग्लोरीफाई करने लग गए इस चीज को कि लाइफ हो तो ऐसी सोल्जर जैसी लाइफ हो कि ट्रेंच में टाइम गुजारना पड़ रहा है, इस टाइप की लाइफ होनी चाहिए। ठीक है, ऐसा लोग कहते थे, पर असलियत ऐसी नहीं थी। ठीक है, हमें देखने में बहुत बढ़िया लग रहा है ये सब, पर एक्चुअल में ये चीज करना बहुत ही टफ है। तो अगर एक्चुअल में अगर हम किसी सोल्जर की लाइफ को देखें तो सोल्जर बेचारा बहुत ज्यादा परेशान रहता था। ठीक है, अक्सर बहुत टाइम तक ये लोग इसी ट्रेंच में फंसे रहते थे, दुश्मन के ऊपर फायरिंग करते रहते थे। ये देखते थे कि इनके जो भी कॉमराड्स हैं, इनके जो भी दोस्त हैं, उन लोगों की डेथ हो रही है और यहाँ पे रैट्स वगैरह आते थे, तो ये बहुत ज्यादा परेशान रहते थे। पर जर्मनी में ऐसा कहा जाता था कि नहीं, लाइफ हो तो सोल्जर जैसी, पर असलियत में अगर हम किसी सोल्जर के लाइफ को उठा के देखें, वर्ल्ड वॉर के लाइफ को उठा के देखें, तो वो पॉइजनस गैस को फेस करते थे, फायरिंग को फेस करते थे, बॉम्बिंग फेस करते थे। डेली लाइफ में वो देखते थे कि उनके दोस्त, उनके टीममेट्स, उनकी डेथ हो रही है, तो उनकी लाइफ बहुत ज्यादा सैड थी, बहुत ज्यादा टफ थी।
ठीक है, चलो, पर इस दौरान फिर भी यही कहा जाता था कि लाइफ सोल्जर जैसी हो, ठीक है, और एग्रेसिव चीजों को लोग प्रमोट करते थे कि हमें स्ट्रांग बनना है, एग्रेसिव होना है, तभी हम लोग जीत पाएंगे। ये सारी चीजें कही जाती थी उस टाइम पे जर्मनी में, ठीक है। और जर्मनी के लोग ना इस टाइम पर इस उम्मीद में थे कि हमें कोई बढ़िया डिक्टेटर मिल जाए, ठीक है, बहुत स्ट्रॉन्ग सा लीडर मिल जाए जो जर्मनी को इन सारे प्रॉब्लम्स में से निकाल पाए। तो जब जर्मनी में इतनी सारी दिक्कत चल रही थी तो उनके लिए डेमोक्रेसी का आइडिया एक मजाक था, ठीक है। उनको लगा डेमोक्रेसी बहुत ही क्यूट सा आइडिया है, हमारे कंट्री में नहीं चलेगा, क्योंकि उनके कंट्रीज में इतनी सारी प्रॉब्लम्स थी, उनको लगा कि ये टाइम नहीं है डेमोक्रेसी को लाने का। तो इस टाइम के अराउंड जर्मनी के लोगों को लगता था कि अगर हमें कुछ बचा सकता है तो वो है कोई बहुत ही बढ़िया डिक्टेटर। तो लोगों का दिमाग ऐसे सेट हो गया था कि हमें तो डिक्टेटरशिप चाहिए, डेमोक्रेसी जैसा आइडिया हमारे कंट्री में काम नहीं करेगा फिलहाल। ओके, चलो नेक्स्ट टॉपिक क्या है, political radicalism and economic crisis. ठीक है, पहले हम इतने से पोर्शन के ऊपर फोकस करते हैं, ठीक है, इकोनॉमिक क्राइसिस भी पढ़ेंगे पर उससे पहले इस टॉपिक के ऊपर फोकस करते हैं, पॉलिटिकल रेडिकलिज्म, मतलब कैसे जर्मनी में पॉलिटिकल सिस्टम धीरे धीरे चेंज होने लगा, ये हम अब समझना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, सो आ, उस टाइम पे जर्मनी में हमें इतना पता है कि वेमार रिपब्लिक थी, है ना, इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं है, वेमार रिपब्लिक थी उस टाइम पे जर्मनी में, ठीक है। एंड उसी दौरान धीरे धीरे एक और न्यू ग्रुप बनने लगता है जर्मनी में, एक नया ग्रुप बनने लगता है एंड उनका नाम था स्पार्टासिस्ट लीग, ठीक है। और स्पार्टासिस्ट लीग की आइडियोलॉजी रशिया के रेवोल्यूशन के ऊपर बेस्ड थी, ठीक है। जो रशिया में बोल्शेविक पार्टी के जो लोग थे, वो लोग जो कहा करते थे उस चीज से इंस्पायर्ड थे स्पार्टासिस्ट लीग के लोग। ओके, सो अब क्या होगा जर्मनी में, ये दोनों लोग पावर के लिए लड़ रहे हैं, ठीक है। सो वेमार रिपब्लिक भी है जर्मनी में, साथ ही साथ अब एक नया ग्रुप आने लग गया स्पार्टासिस्ट लीग जिसको हम कहते हैं, ठीक है। तो ये स्पार्टासिस्ट लीग के लोग बहुत कोशिश करते हैं वेमार रिपब्लिक को हटा के पावर में आने की, क्योंकि वैसे भी हमने अभी पढ़ा वेमार रिपब्लिक को ज्यादा लोग कुछ खास पसंद नहीं करते। तो स्पार्टासिस्ट लीग के लोग एक अपराइजिंग रखते हैं, ठीक है। ये लोग सोचते हैं कि हम एक क्रांति करते हैं, हम एक मूवमेंट लाते हैं और हम लोग जर्मनी को संभालना स्टार्ट कर देंगे। पर लोग वेमार रिपब्लिक को पसंद नहीं करते, पर उस टाइम पे वेमार रिपब्लिक के हाथ में काफी हद तक पावर थी। तो वेमार रिपब्लिक के लोग क्या करते हैं, जब स्पार्टासिस्ट लीग के लोग अपराइजिंग करते हैं, ठीक है, पावर में आने की कोशिश करते हैं, वेमार रिपब्लिक के लोग उनको चुप करा देते हैं, उनकी अपराइजिंग को बंद करा देते हैं, ठीक है। So Weimar Republic crushed the uprising, ठीक है, स्पार्टासिस लीग के अपराइजिंग को क्रश कर दिया जाता है, रोक दिया जाता है। और वैसे कैसे क्रश किया जाता है, तो उस टाइम पे थे कुछ वॉर वेटरन्स। वॉर वेटरन्स मतलब ऐसे लोग जिन्होंने वॉर में कभी पार्ट लिया था, ठीक है, पर अब वो मतलब रिटायर्ड हैं, अब वो वॉर में पार्ट नहीं ले रहे। तो वेमार रिपब्लिक ने क्या करा, वॉर वेटरन्स थे, उन ग्रुप का नाम था, वॉर वेटरन्स के ग्रुप का नाम था फ्री कॉप्स। तो फ्री कॉप्स की हेल्प लेके वेमार रिपब्लिक स्पार्टासिस लोगों की आ, लीग की अपराइजिंग को बंद करा देती है, ठीक है। तो अब इस दौरान स्पार्टासिस लीग के लोग गुस्सा हो जाते हैं कि इन्होंने तो हमारी अपराइजिंग को ही बंद करा दिया। तो स्पार्टासिस लीग के लोग क्या करते हैं, बाद में कुछ टाइम के बाद कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ जर्मनी बनाते हैं, ठीक है। बाद में थोड़ा थोड़े टाइम के बाद ये लोग कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ जर्मनी बनाते हैं। तो इस दौरान हम लोग देखते हैं कि वेमार रिपब्लिक और स्पार्टासिस लीग आपस में बहुत ज्यादा लड़ने में बिजी हैं, पावर एक दूसरे से छीनने में बिजी हैं। तो हम लोग बचपन में ऐसी एक कहानी सुनते हैं ना कि एक कैट है और एक डॉग है और वो एक रोटी के लिए या फिर ब्रेड के लिए लड़ रहे होते हैं कि वो रोटी कौन खाएगा। और एक बार साइड से एक मंकी जा रहा होता है, मंकी रुकता है और वो क्या करता है, मतलब कुछ पॉलिटिक्स वगैरह करता है और सारी रोटी वो खा के चला जाता है, दोनों कैट्स को रोटी नहीं मिलती। तो ऐसी कुछ हमने स्टोरी बचपन में पढ़ रखी है। तो वैसा ही कुछ है अब इसमें आ, कि वेमार रिपब्लिक और स्पार्टासिस लीग ये दोनों ही पावर के लिए लड़ रहे हैं। बीच में हिटलर आता है और हिटलर चुपचाप सारी पावर लेके चला जाता है, ठीक है। तो वो भी हम समझेंगे कि ऐसे कैसे हिटलर आके सारी पावर लेके चला गया, वो समझेंगे। पर हाँ, अभी के लिए मैंने आपको शॉर्ट में बता दिया कि ओवरऑल थीम इस चैप्टर का यही है, ठीक है। चलो, तो पॉलिटिकल रेडिकलिज्म चल रहा है, मतलब पॉलिटिकली सिचुएशन स्टेबल नहीं है। वेमार रिपब्लिक, स्पार्टासिस लीग ये दोनों लड़ने में बिजी हैं। इसी दौरान क्या होता है, इकोनॉमिक क्राइसिस स्टार्ट हो जाती है जर्मनी में, ठीक है। पैसों से रिलेटेड बहुत ज्यादा प्रॉब्लम स्टार्ट होने लगती है जर्मनी में। और इसका कारण क्या था, कारण समझ लेते हैं। तो जर्मनी ना बहुत ज्यादा लोन में डूब रखी थी, ठीक है। साथ ही साथ जर्मनी के ऊपर बहुत ज्यादा पनिशमेंट्स भी लगा दिए जाते हैं कि आपको आ, बहुत सारे पैसे पे करने हैं, वॉर में जो भी नुकसान हुआ वो सारा नुकसान आप ही पे करोगे। तो जर्मनी के ऊपर खूब सारे फाइन लगा दिए जाते हैं। एक ऐसा टाइम आता है जब जर्मनी के सारे पैसे खत्म हो जाते हैं और जर्मनी के लोग गुस्से में बोलते हैं कि अब हमारे पास पैसे ही नहीं बचे तो हम आपको कोई पैसे नहीं देंगे, ठीक है। आपने हमसे पेमेंट मांगी, हमारे ऊपर लोन चल रहा है, सब कुछ चल रहा है, हमें पता है, पर अब जर्मनी में पैसे खत्म हो गए तो हम काफी गुस्से में, हम आपको पैसे ही नहीं देंगे। ऐसा जर्मनी के लोग कहना स्टार्ट करते हैं। जैसे जर्मनी के लोग कहते हैं कि हमारे पास पैसे ही नहीं है, हम पैसे देंगे ही नहीं, अब क्या होता है, फ्रांस को गुस्सा आ जाता है कि ऐसे कैसे हमारे पैसे नहीं दोगे तुम, ठीक है। तो फ्रांस के लोग क्या करते हैं, फ्रांस के लोग गुस्से में रूर के ऊपर कब्जा कर लेते हैं। तो रूर एक डेवलपिंग एरिया था, ठीक है, एक इंडस्ट्रियल एरिया था, इंपॉर्टेंट एरिया था जर्मनी का, उसके ऊपर फ्रांस के लोग कब्जा कर लेते हैं। अब जर्मनी को भी गुस्सा आ जाता है कि जब हमारे पास पैसे ही नहीं है, हमने कह दिया कि नहीं दे सकते पैसे, तो हमारे रूर के ऊपर क्यों कब्जा कर लिया गया। तो अब क्या करते हैं जर्मनी के लोग, गुस्से में, ठीक है, प्रोटेस्ट में, बदले के चक्कर में पैसों को प्रिंट करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है, पेपर करेंसी को प्रिंट करना स्टार्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे जर्मनी के लोग एक गलती कर देते हैं, ठीक है। सो मे बी बचपन में आप सबको लगता हो कि आ, ऐसा क्यों कहते रहते हैं कि गरीबी ज्यादा है, आ, पैसे पेपर ही तो होते हैं, उनको प्रिंट करके हम लोग गरीबी खत्म क्यों नहीं कर देते। I am sure काफी सारे बच्चों को कभी ना कभी लाइफ में ऐसा लगा होगा कि हम लोग ऐसा क्यों नहीं कर देते, तो वो डाउट मैं जल्दी से आपका क्लियर कर देती हूँ, ठीक है। सो मान लो एक आ, पेन है, ठीक है, सो आप मार्केट में गए, आपको लगा कि ये पेन बहुत अच्छा है, इस पेन को खरीदते हैं। आपने पूछा कि इस पेन का क्या रेट है, आ, आपको बताया गया कि ये रुपीज ट्वेंटी इसका रेट है, ठीक है। आप खरीदने गए, उतने में एक और इंसान आ जाता है, वो कहता है कि नहीं नहीं नहीं, रुपीज ट्वेंटी है ना, मैं फोर्टी देने को तैयार हूँ, ये पेन मुझे दे दो, ठीक है। पर आप तो अब मतलब प्रिंट करने लगे हो पैसों को, आप अपने घर में जाओगे, पैसों को प्रिंट करोगे, आप कहोगे कि नहीं इस पेन को मैं सौ रुपए में खरीदने को तैयार हूँ। दूसरा इंसान भी घर जाके खूब सारे पैसे प्रिंट करेगा और कहेगा कि मैं हजार में खरीद लूंगा। तो अगर ऐसे ही चलता रहा, इस एग्जाम्पल से मैं आप बच्चों को ये समझाना चाहती हूँ कि एक पेन जिसका कॉस्ट था सिर्फ रुपीज ट्वेंटी, उसका कॉस्ट ऐसे लड़ते लड़ते बहुत ज्यादा हो गया। तो कुछ ऐसी सिचुएशन होती है जब लोग पेपर करेंसी को बहुत ज्यादा प्रिंट करने लगते हैं, ठीक है। बहुत ही साधारण चीजों के, बहुत ही बेसिक चीजों के प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ने लगते हैं मार्केट में, साथ ही साथ करेंसी की जो वैल्यू है वो गिरने लग जाती है। तो ये सेम चीज हुई जर्मनी में, ठीक है। सो जर्मन मार्क जो है, उनकी करेंसी जो है वो धीरे धीरे गिरने लगती है, ठीक है। तो इस दौरान क्या होता है, मार्क कोलैप्स्ड, मतलब इनकी करेंसी गिरने लगी, वैल्यू उनकी गिरने लगी, और साथ ही साथ मार्केट में हर एक सामान का प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ने लगा। और उस टाइम पे इस टाइप के सिनेरियोज बहुत कॉमन थे। मान लो कोई एक इंसान है, उनको मार्केट में कोई मतलब ब्रेड या कोई नॉर्मल सी चीज खरीदने जाना है, तो महंगाई इतनी बढ़ गई थी कि कोई नॉर्मल सा सामान भी खरीदने के लिए इन लोगों को ऐसे बॉक्सेस भर के, सूटकेसेस भर के पैसे ले जाने पड़ते थे, ठीक है। इतनी ज्यादा महंगाई हो रही थी। तो कुछ इस तरीके से ये लोग जाते थे मार्केट से सामान खरीदने के लिए। और इस सिचुएशन को हम लोग अपने इकोनॉमिक्स में क्या कहते हैं, हम कहते हैं हाइपर इन्फ्लेशन।
ठीक है, situation when prices rise phenomenally high, एक ऐसी सिचुएशन जब आ, किसी भी सामान का प्राइस, किसी भी सामान का दाम बहुत ज्यादा हद से ज्यादा बढ़ जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? हाइपर इन्फ्लेशन कहते हैं। ये अपने आप में ही एक वन मार्कर का क्वेश्चन है, सो आप लोग प्लीज हाइपर इन्फ्लेशन की डेफिनेशन को याद कर लेना। ओके, चलो, तो अब जब ये सिचुएशन चल रही होती है जर्मनी में, ठीक है, जर्मनी के लोग ऑब्वियसली बहुत ज्यादा परेशान हैं, वॉर से परेशान है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है और अब पैसों की भी दिक्कत स्टार्ट हो गई। पर अब क्या होता है, अमेरिका को हल्की सी दया आ जाती है जर्मनी के ऊपर। ठीक है, अमेरिका के लोग देखते हैं कि जर्मनी के लोग तो बहुत ज्यादा, बहुत सारा स्ट्रगल कर रहे हैं, बहुत बहुत सारी चीजों को फेस कर रहे हैं, तो अमेरिका के लोग सोचते हैं कोई नहीं, हम इनकी हेल्प करते हैं। ठीक है, सो अमेरिकन्स जो हैं वो एक प्लान लेके आते हैं, डॉज प्लान कहा जाता है इस प्लान को, एक प्लान लेके आते हैं जर्मनी की हेल्प करने के लिए। ठीक है, तो इस प्लान में बेसिकली ये होता है कि हम लोग जर्मनी की हेल्प करेंगे ताकि जर्मनी धीरे धीरे करके अपने लोन्स का रीपेमेंट कर पाए। ठीक है, सो डॉज प्लान इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये जो प्लान जो था मेनली डॉज ने स्टार्ट करा था एंड ये उनकी फोटो है। Okay, so Dawes plan America के लोग लेके आते हैं जर्मनी के लोगों की अच्छे से हेल्प करने के लिए। पर अब क्या होता है, बीच में जब डॉज प्लान स्टार्ट होता है तो सब बढ़िया चल रहा होता है, जर्मनी के लोगों को लगता है कि अब हम धीरे धीरे ट्रैक पे आ जाएंगे, सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लेंगे, इस उम्मीद में होते हैं हमारे जर्मनी के लोग। पर धीरे धीरे क्या होता है, अमेरिका के लोग अब स्ट्रगल करना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, अमेरिका में क्या होता है, अमेरिका में इनका जो वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज है, ठीक है, मतलब स्टॉक मार्केट जो है इनका, वो क्रैश कर जाता है। तो स्टॉक मार्केट को अगर मैं आप बच्चों को बहुत ही शॉर्ट में समझाऊं, आप ऐसे सोचो कि ये एक टाइप ऑफ बिजनेस है जिसमें बहुत सारे लोग अपने पैसों को इन्वेस्ट करके कुछ खरीद रहे हैं। ठीक है, जितने सारे लोग पैसे लगाएंगे उतना ज्यादा स्टॉक मार्केट बढ़ेगा। पर अमेरिका में अचानक से क्या होने लगता है, अमेरिका में क्योंकि वॉर का माहौल चल रहा होता है तो बहुत सारे लोग डर जाते हैं। लोगों को लगता है कि अगर हम लोग पैसे लगाते रहेंगे वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज में तो ये सारे इन सारे पैसों का नुकसान हो जाएगा क्योंकि वॉर का माहौल है। तो सारे लोग डर के जल्दी जल्दी अपने पैसे को बाहर निकालना स्टार्ट कर देते हैं वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज के, और जैसे ही सारे लोग साथ में पैसों को बाहर निकालते हैं, अपने इन्वेस्टमेंट को वापस ले लेते हैं, क्या होता है, वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज क्रैश कर जाता है। तो मतलब अमेरिका की इकोनॉमी पूरी क्रैश कर जाती है। अब अगर अमेरिका की इकोनॉमी क्रैश कर गई तो क्या होगा, अमेरिका के लोग ही तो जर्मनी की हेल्प कर रहे थे, तो जर्मनी की भी इकोनॉमी क्रैश करने लग जाती है। इनफैक्ट अमेरिका का ये जो सिचुएशन था इसे ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन कहा जाता है एंड यहीं से शुरुआत होती है ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन की, एंड इसका इफेक्ट हमारे इंडिया में भी फेस होता है। ठीक है, हमें अपने इंडिया में भी इस चीज का इफेक्ट फेस होता है। तो अब जर्मनी के लोग फिर से परेशान हो जाते हैं। उस टाइम पे इस टाइप के सीन्स बहुत कॉमन थे। ठीक है, लोग आ, अपने ऐसे एक कार्ड टांग लेते थे अपने ऊपर एंड इस कार्ड के ऊपर लिखा होता था कि हमें जॉब चाहिए, कोई भी किसी भी टाइप का काम हम लोग करने के लिए तैयार हैं। तो इस टाइप के सीन्स रोड में बहुत ज़्यादा कॉमन होने लग गए थे क्योंकि इकोनॉमिकली उस टाइप की दिक्कत चल रही थी यूएसए में भी और जर्मनी में भी। धीरे धीरे क्या होता है, सारे फैक्ट्रीज बंद कर दिए जाते हैं, ठीक है। ओवर द नेक्स्ट थ्री इयर्स हम लोग देखते हैं कि फैक्ट्रीज बंद कर दिए जाते हैं। यूएसए का जो नेशनल इनकम है वो ऑलमोस्ट हाफ हो जाता है, ऑलमोस्ट हाफ हो जाता है। फार्मर्स हमारे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं एंड इसी चीज़ का इफेक्ट हम लोग वर्ल्ड वाइड, पूरे वर्ल्ड में हम लोग देखते हैं, ठीक है। चलो, तो काफी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हमने कवर कर लिया है। इफेक्ट्स ऑफ वॉर समझ आ गया होगा आप बच्चों को, साथ ही साथ पॉलिटिकल रेडिकलिज्म, कैसे जर्मनी में पॉलिटिकली सिचुएशन उस टाइम पे चेंज हो रही थी, ये भी आप बच्चों को समझ आ गया होगा। साथ ही साथ हमने ये भी समझ लिया कि इकोनॉमिकली, ठीक है, पैसों के कंटेक्स्ट में कैसे जर्मनी को बहुत कुछ फेस करना पड़ रहा था। सो आई होप यहाँ तक आप बच्चों को सुपर क्लियर है, सब कुछ समझ आ गया है। फॉलोइंग लेक्चर्स में, ठीक है, फ्यूचर जो लेक्चर्स आएंगे उसमें हम लोग इसी टॉपिक को और आगे इन डिटेल कंटिन्यू करेंगे। ओके, चलो, सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye, take care and thank you.